Hello friends, welcome to Mantra video Vidya series. मेरा नाम है रामा। इस ट्यूटोरियल में हम आपको बता रहे हैं इन पॉइंट और आउट पॉइंट लगाने के बाद उनको किस प्रकार हटाया जाता है। सबसे पहले आपको चलते हैं सोर्स पैनल में। सोर्स पैनल में यदि आपको इन पॉइंट आउट पॉइंट लगा गया है तो उसको हम हटाएंगे कैसे। मॉडिफाई करने के बारे में हमने तो आपको पहले बता दिया है, अब हम आपको बता रहे हैं इनको रिमूव कैसे किया जाता है। जैसे आप यहां पर राइट क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऑप्शन आता है clear in and clear out and clear in and out point. ये तीन ऑप्शन आपको यहां पर मिलते हैं। यदि आपको इन पॉइंट हटाना है तो इस तरीके से इन पॉइंट हटेगा, लेकिन जैसे आप इन पॉइंट हटाओगे तो आपके जो आउट पॉइंट के से लेकर के शुरुआत में क्लिप जहां से शुरू हो रही वहां तक आउट पॉइंट ऑटोमेटिक सिलेक्शन हो जाएगा। ये इन पॉइंट हटा दिया है, इसके बावजूद जब भी आप क्लिप को टाइमलाइन पर लाएंगे ये शुरू से लेकर के मार्क आउट तक आएगी। इसके अतिरिक्त यदि हम दोबारा जाते हैं आउट पॉइंट को क्लियर करने के लिए, तो अब आप देखिए यहाँ पर इन एंड आउट पॉइंट दोनों क्लियर हो गए हैं। लेकिन हम इसको अलग-अलग ना करके एक साथ करना चाहते हैं तो इन पॉइंट और आउट पॉइंट यदि लगा है आपके टाइमलाइन पे या सोर्स मॉनिटर पे या प्रोजेक्ट पैनल में, तो भी आप राइट क्लिक करके क्लियर इन एंड आउट करेंगे तो इन पॉइंट और आउट पॉइंट आपको हट जाएगा। टाइमलाइन से भी आपको यहां से राइट क्लिक करेंगे तो भी इन पॉइंट आउट पॉइंट हटा सकते हैं। इसके अतिरिक्त आपके clear in point in and out point यहां पर राइट क्लिक करके option clear in and out point पे जाएंगे या ऑप्शन पे जाएंगे तो भी आपका इन पॉइंट आउट पॉइंट का मार्क यहां से हट जाएगा। इसके अतिरिक्त यदि आप जब हटाने के लिए आपके मेनू बार में भी ऑप्शन दिया गया है, जो मार्कर मेनू में जाएंगे तो यहां पर भी आपको ऑप्शन दिए गए हैं तीनों, clear in point, clear out point and clear in and out point. लेकिन यहां पर आपको इन पॉइंट और आउट पॉइंट हटाने के शॉर्टकट ऑप्शन भी दिया गया है, जिनका प्रयोग करके आप टाइमलाइन पे या सोर्स पैनल में या प्रोजेक्ट पैनल में इन पॉइंट, आउट पॉइंट या दोनों को एक साथ हटा सकते हैं। इन पॉइंट हटाने के लिए शॉर्टकट कमांड है कंट्रोल शिफ्ट आई और आउट पॉइंट हटाने के लिए शॉर्टकट कमांड है कंट्रोल शिफ्ट ओ और इन पॉइंट और आउट पॉइंट को दोनों को हटाने के लिए आपका जो शॉर्टकट कमांड है कंट्रोल शिफ्ट एक्स है। इन तीनों ऑप्शन का यूटिलाइज करके चाहे आप मेनू बार से आप ऑप्शन को चूज करें या राइट क्लिक करके यूज करें या यहां पर दिए गए कीबोर्ड शॉर्टकट का प्रयोग करके इन पॉइंट और आउट पॉइंट को एक साथ या अलग-अलग इन पॉइंट या आउट पॉइंट को हटाया जा सकता है, चाहे वो आप सोर्स मॉनिटर पे हो या टेस्ट सीक्वेंस विंडो पे हो या प्रोजेक्ट पैनल में हो, आप कहीं से भी इन पॉइंट आउट पॉइंट को हटा सकते हैं। इस ट्यूटोरियल में इतना ही।
Thank you for watching. तो आप हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए, सीखते रहिए और अगले वीडियो तक रामा की राम राम।